Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बाज़ार में मिलने वाली बहुत ही महंगी पर बहुत ही टेस्टी सी मिठाई। चाहे तो आप इसे Bangali mithaai बोल सकते हैं या आप बोल सकते हैं इसे chamcham. बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही सिंपल से तरीके से बनेगी और ये महंगी मिठाई यकीन मानिए आज आप भी घर पे बना लेंगे अगर आप इस ट्रिक से और इस तरीके से बनाएंगे तो। और फ्रेंड्स, आप इसे देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितनी टेस्टी होगी। जी बिल्कुल, बहुत ही टेस्टी बनी है और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनी है। आप इसे देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी परफेक्ट बनी होगी। तो फ्रेंड्स, आज ये महंगी मिठाई हम घर पे बनाएंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको रोज़ रोज़ नई नई वीडियो मिल सके और आप भी यमी यमी सा खाना बना सके। तो चलिए देर नहीं करते हैं, बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम इसके अंदर जो भरेंगे फिलिंग बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई के अंदर एक बाउल भर के बिल्कुल फ्रेश मलाई डाल दी है। घर की जो दूध की जमी होती है बस वो ही डाल देनी है। सिंपल तरीके से बनाएंगे पर बहुत टेस्टी बनाएंगे। उसी के साथ एक बाउल भर के दूध डाल दिया था और मैंने इसमें डाली है चीनी दो छोटे चम्मच और फिर मैंने इसमें मिल्क पाउडर डाला था एक बाउल। उसी के साथ डाल देना है coconut powder एक बाउल। सभी को डाल के अच्छे से हमें इसे सात से आठ मिनट पका लेना है, तब तक ये गाढ़ा हो जाएगा। हल्का सा टेस्ट के लिए गुलाब जल डाल दीजिएगा ताकि इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। एक चम्मच गुलाब जल डाल दिया था और बस अब ये गाढ़ा होने लगा है। सात से आठ मिनट में वैसे गाढ़ा हो जाएगा। तो अब ये पैन भी छोड़ने लगा है। जब गाढ़ा हो जाए, पैन छोड़ दे तो इसे रख दीजिएगा साइड में। ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा ये। अब बना लेते हैं chamcham. तो इसके लिए भगोना रखा है गैस पे और उसके अंदर डाला है मैंने हल्का सा पानी, आधा कप, ताकि दूध चिपके नहीं। फिर मैंने इसमें एक लीटर से हल्का सा ज़्यादा दूध डाल दिया है और एक उबाल आने के लिए इसे छोड़ दिया है। एक लीटर से एक लीटर परफेक्ट भी ले सकते हैं ना आप। इसके लिए विनेगर का पानी तैयार करते हैं। ग्लास में डाला है दो छोटे चम्मच विनेगर, उसी के साथ सात से आठ छोटे चम्मच पानी डाल देना है और ये पानी हमें तैयार करके रखना है साइड में। ये काम भी हो चुका है। दूध अच्छे से उबाल आ चुका है। एक ही बार हमें उबाल आने देना है इस प्रकार से। फिर गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है और भगोने को रख देना है नीचे। इसे एक बार हल्का सा मिक्स करके ठंडा कर लेना है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। फिर जो विनेगर का पानी लिया है वो इसमें इस तरह से डालते हुए हमें विनेगर का पानी इसमें डालना है। दूध हमें इसको फाड़ना है, एकदम से हमें इसको फाड़ने के लिए झटका नहीं देना है, एकदम से विनेगर का पानी नहीं डालना है, धीरे धीरे करके डालना है ताकि हमारा जो ये छेना है परफेक्ट बने, सॉफ्ट बने और टेस्टी सा बने। चम्मच पे इस तरह से पानी लेके विनेगर वाला हमें डालना है और इसे फाड़ना है। तो एक बार लिया है चम्मच में विनेगर वाला पानी, फिर डाला है, फिर लिया है, फिर डाला है। तो इस प्रकार से तीन बार में मैंने इसमें विनेगर का पानी डाला है।
और फिर आप देख सकते हैं परफेक्ट ये दूध फट चुका है। एक्स्ट्रा बचा हुआ विनेगर का पानी साइड रख देंगे। और फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसे नींबू के रस से फाड़ सकते हैं, पर इस प्रकार से फाड़ेंगे तो बहुत अच्छे इसका रिजल्ट मिलेगा। और आपको लग रहा है अगर ये फट नहीं रहा है तो हल्का सा इसे वापस गर्म कर ले गैस पे रख के, पर वैसे ये फट जाएगा। फिर हमें इसको डालना है सूती कपड़े में इस तरह से, ताकि ये जो पानी है एक्स्ट्रा निकल जाए और हमारा छेना परफेक्ट बने। तो इस तरह से सूती कपड़े पे डाल दिया है और जो वो पानी था ग्रीन वाला उसे निकाल दिया है। ऊपर से डाला है ठंडा पानी और इसे अच्छे से एक बार धो लिया है ताकि इसमें खट्टापन या कुछ कड़वापन हो तो निकल जाए। और फिर पोटली में इस तरह से बांध के एक्स्ट्रा जो पानी है उसे हमें निकाल देना है। अच्छे से मैंने सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है। अब मैंने इसे इस तरह से एक बड़ी सी थाली के अंदर निकाल लिया है। आप चाहे तो परात में निकाल सकते हैं। और फिर मैंने को हल्का सा ये गीला लग रहा है तो इसे सूती कपड़े से और थोड़ा सोक कर लेंगे। और अगर आपको नहीं लगे तो आप इसे वैसे भी मसल सकते हैं। तो अब हमें हथेली से, हथेली का जो ये ऊपर वाला भाग होता है इसे हमें अच्छे से मसलना है ताकि ये चिकना हो जाए और बिल्कुल परफेक्ट हो और बन जाए। तो अच्छे से मैंने इसे सात से आठ मिनट तक मसल लिया है और बहुत ही चिकना हो चुका है। अब इसमें दो छोटे चम्मच सूजी डाली है और फिर मैंने इसमें डाला है आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, एक पिंच डाला है मीठा सोडा या जिसे हमें खाने वाला सोडा भी बोलते हैं। और फिर हमें इसमें डालना है बाइंडिंग के लिए कॉर्नफ्लोर, आधा छोटा चम्मच या एक छोटा चम्मच आप कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं। कॉर्नफ्लोर नहीं हो तो आप हल्की सी इसमें मैदा डाल दें, आधा छोटा चम्मच। अच्छे से मिक्स कर लिया था एक बार। फिर मैंने इसमें कलर डाला है, तो मैंने इसमें ऑरेंज फूड कलर डाला है। आपको कोई और कलर पसंद हो तो वो डाल सकते हैं, चाहे तो आप इसे वाइट भी रख सकते हैं। जो आपको जैसा बनाना पसंद हो वैसे आप बना लें। छोटी छोटी लोई तोड़ लेनी है और फिर हमें अच्छे से इसे मसलते हुए इस तरह से शेप दे देना है। आपको जैसे शेप में बनाना पसंद हो आप वैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस तरह से chamcham का शेप दे दिया है। इस तरह से इससे तेरह पीस बन के तैयार हो चुके हैं एक लीटर दूध में। अब हमें इसकी चाशनी बनानी है। तो भगोने में मैंने डाली है आधा किलो शक्कर, उसी के साथ हमें पानी डाल देना है। तो मैंने आधे लीटर से ज़्यादा पानी डाल दिया है और अच्छे से चाशनी बन चुकी है। बिल्कुल चिपचिपी चाशनी बनानी है, एक तार दो तार की नहीं बनानी है। अब ये जो हमने पीसेस बना के रखे हैं chamcham के, इसके अंदर एक एक करके डाल देने हैं। एक साथ सारे नहीं डालने हैं, एक एक करके धीरे धीरे मैंने सारे डाल दिए। ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगा के दो मिनट पकाया है। फिर मैंने इसे चेक किया है कि इसमें झाग बन रहे हैं या नहीं। तो परफेक्ट इसमें ढक्कन लगाएंगे तो झाग बनेंगे। अगर आपको लगे नहीं बन रहे तो इस तरीके से आप गर्म पानी कीजिएगा, गरम गरम पानी इस पर इस तरह से चम्मच से डालिएगा तो परफेक्ट झाग बन जाएंगे। वैसे बन रहे हैं, मुझे गर्म पानी की ज़रूरत नहीं, मैंने सिर्फ आपको दिखाया है।
ढक्कन लगा के पंद्रह मिनट पकाया है और आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार ऊपर तक झाग बन रहे हैं, मतलब परफेक्ट चमचम बन के तैयार होंगे। तो बहुत ही शानदार तरीके से जालीदार परफेक्ट ये चमचम बन चुके हैं। तो मैंने गैस की फ्लेम ऑफ की है और आप देख सकते हैं फूल के बहुत ही परफेक्ट हो चुके हैं। तो अब इसे मैं एक बड़े से बर्तन के अंदर ठंडा कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने एक बार ठंडा करने के लिए इसे निकाल दिया है। फ्रेंड्स, आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। अब जो हमने पहले मावा तैयार किया था वो भी ठंडा हो चुका है और वो भी अच्छे से थिक हो चुका है। अब ठंडे चमचम में चाकू से इस तरह से कट लगाना है और जो मावा तैयार किया है वो हमें इस तरह से इसमें भर देना है। वैसे भी आप इसे खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेगा बिना मावे के भी। अच्छे से सारे चमचम के अंदर मैंने कट लगा के मावा भर दिया है और आप देख सकते हैं कितने सुंदर दिख रहे हैं। तो आप बताइए, आप महंगी मिठाई घर पे अगर बाज़ार से लाते हैं तो घर पे बनाइएगा, महंगी मिठाई बाज़ार से नहीं लाइएगा। फिर मैंने ली है टूटी फूटी और फिर इस पे इस तरह से गार्निश कर दी है। देख रहे हैं ना आप कितना सुंदर दिख रहा है। तो भाई आप भी बनाइए बहुत ही टेस्टी सी मिठाई, महंगी मिठाई घर पे आप सस्ते में बना सकते हैं और बहुत सारे पीसेस बन के तैयार हो गए हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। और अगर इस तरीके से इसे डब्बे में भर दी जाए और किसी को ये खिलाई जाए बिना बताए तो कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता कि ये घर पे बनी है क्या। सब बोलेंगे बिल्कुल बाहर से लाई हुई है। तो भाई आप भी इस तरह से घर पे बना के डब्बे में भर के किसी को सरप्राइज़ दे सकते हैं। आप भी बनाएं इस तरह से बहुत ही टेस्टी सी ये chamcham recipe. पसंद आई हो तो कमेंट करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स आप इसे एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें, मुझे कमेंट करके बताएं कि आपने बनाया है नहीं। Thank you so much friends.